गरीब का बांस आमलेट ढाबा। एक कारखाने के बाहर से हरिया अपने कंधों पर भारी अनाज की बोरियाँ उठाकर कारखाने के अंदर ले जा रहा था, तभी चलते चलते अचानक हरिया को चक्कर आ जाते हैं और वो नीचे गिर जाता है।
क्या कर रहा है ये? तुझे ही पहले ही कहा था ना मैंने, ये काम तेरे बस का नहीं है। चल, निकल यहाँ से।
<laughs> साहब, मुझे काम से मत निकालिए साहब। <laughs> बड़ी मुश्किल से मुझे ये काम मिला है। मेरी बेटी बीमार है साहब, उसके इलाज के लिए मुझे पैसों की ज़रूरत है।
अरे भोला, निकाल इस गरीब को यहाँ से। हाथ पैरों में दम नहीं है और इतना कठिन काम करने चला आई है। निकाल इसे यहाँ से।
तभी कारखाने का मजदूर भोला हरिया को गेट के बाहर निकाल देता है।
<laughs> ये काम भी मेरे हाथों से चला गया। अब मैं कैसे अपनी बेटी की दवाई लाऊँगा? <laughs>
हरिया रोते रोते अपने छोटे से घर में आता है। अंदर घर में उसकी पत्नी विमला और 20 साल की बीमार बेटी रिया थी। रिया एक गंभीर बीमारी से जूझ रही थी। जी क्या हुआ?
विमला, मुझे इस काम से भी निकाल दिया गया। मेरी कमज़ोरी हर बार मेरे काम के आड़ आ रही है।
मैंने आपको पहले ही कहा था कि ये बोरियाँ उठाने का काम आपके बस का नहीं है। आप पहले ही हार्ट के मरीज हैं, ऊपर से आप इतने कमजोर भी हो चुके हैं।
अरे तो क्या करूँ विमला? अपनी बीमारी और कमज़ोरी लिए सारी उम्र घर में बैठ जाऊँ? जहाँ भी काम करने जाता हूँ, महीने पंद्रह दिन में मेरी कमज़ोरी देखकर मुझे वहाँ से निकाल दिया जाता है। घर में बेटी बीमार है, अब कैसे हमारा गुजारा चलेगा?
हरिया बहुत गरीब था। वो सारंगपुर गाँव में अपने छोटे से घर में रहता है। हरिया को जो भी काम मिलता था उसकी बीमारी और कमजोरी के चलते उसे कुछ ही दिनों में उस काम से निकाल दिया जाता था। एक महीना पहले ही हरिया को बड़ी मुश्किल से अनाज के कारखाने में काम मिला था, पर वो काम भी हरिया से ठीक से नहीं हो पाया। रिया को रोज दवाई देना जरूरी था। अगले दिन हरिया अपने घर के आँगन में आता है। तभी एक शहरी सज्जन आदमी शेखर अपनी कार में हरिया के घर के बाहर आता है।
अब सुनो, इस गाँव में कोई लकड़ी बेचने वाला है क्या?
नहीं साहब, इस गाँव में तो कोई भी लकड़ियाँ बेचता नहीं है, पर आपको लकड़ी बेचने वाले से क्या काम है?
अब मेरा नाम शेखर मल्होत्रा है। शहर में मेरा एक बहुत बड़ा रेस्टोरेंट है और मुझे उसके घेराव और दो बड़े बाँस के शेड बनाने के लिए कई सारे बैम्बू की आवश्यकता है। सुना है इस गाँव के बाहर जंगल में कई सारे बाँस पाए जाते हैं।
हाँ साहब, बाँस यहाँ से काफ़ी दूर एक घने जंगल में पाए जाते हैं।
हाँ, अगर कोई लकड़ी बेचने वाला मुझे वहाँ से दो ट्रक बाँस लाकर देता तो मैं उसे मुँह मांगी कीमत दूँगा।
ये काम तो बड़ा आसान है। जंगल से बाँस तो मैं भी तोड़कर ला सकता हूँ। अब अरे साहब, अब मैं ले आऊँगा आपके लिए जंगल से बाँस, पर इतनी दूर से बाँस लाने में काफ़ी समय लगेगा।
<laughs> अच्छा, मैं तुम्हें एक महीने का समय देता हूँ। तुम दो ट्रक जंगल से बाँस लाकर यहाँ जमा करो। एक महीने बाद मैं यहाँ आकर तुमसे वो बाँस ले जाऊँगा। ये पाँच हज़ार रुपये एडवांस रखो, बाकी पैसा मैं बाँस ले जाने के बाद दूँगा।
ये काम तो तीस से चालीस हज़ार रुपए का है। अब तो हमारी सारी परेशानी दूर हो जाएगी।
हरिया घर में आकर रिया विमला को सारी बात बताता है।
विमला, तुम इन पैसों से घर में राशन और रिया की दवाई ले आओ।
पिताजी, मुझे ऑमलेट खाना है, आपके हाथों से ऑमलेट बनाइए ना।
अरे हाँ, मेरी बेटी तो रोज मेरे हाथ का बना ऑमलेट खाती है।
हरिया चूल्हे पर ऑमलेट बनाता है और थोड़े समय बाद दूर दराज उस जंगल में पैदल ही बाँस लाने चला जाता है। वहाँ कई सारे बड़े बड़े बाँस लगे हुए थे। तभी हरिया उन बांसों को तोड़ने लगता है। शाम का समय, हरिया थोड़े बाँस अपने सर पर उठाकर पैदल अपने घर आता है। ये सिलसिला कई दिनों तक चलता रहा। पंद्रह दिन बाद रात का समय। जी सुनिए, सारा राशन तो खत्म हो चुका है और पैसे भी सारे खत्म हो गए।
अच्छा, मैं दर्पण भाई से पंद्रह दिन के लिए कुछ पैसे उधार लाता हूँ। जब शेखर साहब हमें बाँस के पैसे देंगे तो हम दर्पण भाई का पैसा लौटा देंगे।
हरिया उसी गाँव के सेठ दर्पण के पास जाता है और उससे दस हज़ार रुपए कर्ज लेता है। देखते ही देखते पंद्रह दिन बीत जाते हैं। हरिया शेखर के भरोसे लोगों से कर्ज लेकर अपनी जरूरतें पूरी करने लगा। एक महीना पूरा हो चुका था। हरिया ने जंगल से कई सारे बाँस लाकर अपने घर के आँगन में रख दिए थे। एक दिन, एक महीना होने को आया, शेखर साहब अब तक नहीं आए बाँस लेने।
किसी काम में फंस गए होंगे शेखर साहब, आ जाएँगे।
देखते ही देखते पाँच दिन और बीत जाते हैं, पर शेखर अब तक नहीं आया था।
कमाल है, शेखर साहब अब तक नहीं आए बाँस लेने। हमने तो उनके भरोसे कई सारे कर्ज भी ले लिया है।
जी अगर वो शहरी आदमी शेखर बाँस लेने नहीं आया तो हम लोगों का कर्ज कैसे चुकाएँगे? हरिया विमला काफ़ी परेशान हो रहे थे और लगभग पूरा एक महीना और ऐसे ही शेखर के इंतज़ार में निकल जाता है। हरिया विमला के ऊपर अब काफ़ी कर्ज हो रखा था। एक दिन दर्पण समेत कुछ लोग हरिया के घर आते हैं।
हरिया, सीधी तरीके से हमारा पैसा निकाल, वरना मार मार कर तेरी हड्डियाँ तोड़ देंगे हम।
मुझे कुछ दिनों की मोहलत और दे दीजिए। एक शहरी आदमी मुझे धोखा देकर चला गया साहब, उसी के भरोसे मैंने आपसे इतना कर्ज लिया है। मैं वचन देता हूँ कि कुछ ही दिनों में मैं आपकी पाई पाई चुका दूँगा।
ठीक है, हम एक महीने का और समय देते हैं तुझे। अगर एक महीने बाद हमारा पैसा नहीं मिला तो हम तेरा ये घर बेचकर अपना पैसा वसूल करेंगे।
<laughs> आखिर क्या बुरा किया था मैंने उस शेखर का। ना मेरे पास उसका नंबर है ना उसका पता। अब मैं कहाँ से लोगों को कर्ज चुकाऊँगा। <laughs>
पिताजी, हम ऑमलेट बनाकर गांव में बेचते हैं ना, हम ये बांस की एक दुकान बनाएंगे और बांस को काटकर उसकी छोटी छोटी कटोरियां, प्लेट बनाएंगे और बांस के अंदर ऑमलेट बेचेंगे। इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं आएगा। अगर हमारा ये कारोबार चलने लगा तो हम लोगों का कर्ज चुका देंगे।
बिटिया, उसके लिए पैसे कहाँ से आएंगे?
हम अपना घर गिरवी रखकर कर्ज ले लेते हैं। अगर हमारा ऑमलेट का कारोबार चलने लगा तो हम अपना घर छुड़ा लेंगे। हरिया के पास कोई चारा नहीं था। तभी वो अपना घर एक जमींदार के पास गिरवी रखकर जंगल से लाए अपने बांस से वहीं घर के बाहर एक छोटा सा ढाबा बना देता है, जिसमें हर चीज, कुर्सी, टेबल, ढाबा, बर्तन सब कुछ हरिया ने बांस के बनाए थे।
विमला, मैं ऑमलेट बनाता हूँ, तुम बाहर से ग्राहकों को जमा करो।
हरिया ढाबे पर ब्रेड के साथ ऑमलेट बनाने लगा। तभी बांस का आमलेट ढाबा देखकर कुछ लोग हरिया के ढाबे पर आते हैं और हरिया उन्हें बांस के बर्तन में ऑमलेट बनाकर देता है। वाह, यहाँ तो हर चीज बांस की है और ये बांस के बर्तन में ऑमलेट, मजा आ गया यार। कोमल समेत कई सारे लोग वहां आकर उस बांस के बने ढाबे में ऑमलेट खाने का आनंद ले रहे थे। शाम का समय।
चलो अच्छा है, लोग ढाबे पर आने तो लगे।
उसके बाद रोज रोज हरिया के बांस के ढाबे पर कई सारे लोग आकर ऑमलेट खाने लगे। लोगों को उस बांस के ढाबे पर बैठकर ऑमलेट खाने में बड़ा मजा आ रहा था और इसमें हरिया विमला की कमाई भी होने लगी थी। धीरे धीरे एक महीना बीत जाता है। हरिया ढाबे से कमाए पैसों से थोड़ा थोड़ा कर्ज लोगों को देता रहा। एक दिन वही शेखर अपनी कार में हरिया के ढाबे पर आता है।
शेखर साहब, आपके कहने पर मैंने जंगल से इतने सारे बांस लाए और आपका पता ही नहीं आपकी वजह से हम पर कितना कर्ज हो रखा है।
अब मेरी वजह से आपको जो भी तकलीफ हुई है, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ। मैं एक फैमिली प्रॉब्लम में फंस गया था। अब वो छोड़िए, ये लीजिए आपके बाकी के पच्चीस हज़ार रुपये।
शेखर हरिया के हाथ में पैसे थमा देता है।
अरे पर हमने तो सारे बांस का ये ढाबा बना दिया।
तभी शेखर उस ढाबे को गौर से देखता है।
वाह, दैट्स अमेजिंग! कितना ब्यूटीफुल होटल बनाया है तुमने बांस का।
शेखर जी, आप ये पैसा वापस ले लीजिए, क्योंकि हमारे पास तो अब बांस ही नहीं है आपको देने के लिए।
कोई बात नहीं हरिया भाई, आप ये पैसे फिर भी रख लीजिए। वैसे एक बात बोलूं, आपको मेरी वजह से इतना अच्छा कारोबार मिल गया।
<laughs> हाँ, ये बात तो है, मेरे पास तो करने को कोई काम ही नहीं बचा था। बांस मैं आपके लिए लाया था, पर उस बांस की वजह से आज मेरा इतना अच्छा ढाबा बन गया और मुझे इतना अच्छा कारोबार भी मिल गया।
तभी हरिया विमला शेखर को अपने बांस के ढाबे पर बिठाते हैं और उसे ऑमलेट खिलाते हैं। तो देखा दोस्तों आपने, शेखर तो केवल एक बहाना था। हरिया के जीवन में यह बदलाव हमें लाना था ताकि वो निकल जाए अपनी गरीबी से और मिल जाए उसे भी अच्छा काम। उसके बाद हरिया रिया का इलाज करवा देता है और अपने परिवार के साथ उस ढाबे पर कमाई करके खुशी खुशी अपना जीवन बिताने लगता है। गरीब का टोकरी ढाबा।
माँ पिताजी, मुझे शहर में तो नौकरी मिल गई है तो आप दोनों भी मेरे साथ चलिए ना शहर।
सुंदर बेटा, यहाँ हमारे पूर्वजों का ये घर है, ढाबा है। हम उन्हें छोड़कर कैसे जा सकते हैं?
सुंदर बेटा, तू हमारे पास यहीं गाँव में रहना, यहाँ भी तो करने लायक काफ़ी काम है। नहीं कुछ तो तू अपने पिताजी का ढाबा ही संभाल ले।
माँ, मैंने इतनी मेहनत से पढ़ाई की, ये नौकरी हासिल की, और आप मुझे ढाबा चलाने के लिए कह रहे हो। आपको मेरे साथ चलना है तो चलिए, वरना मैं अकेले ही शहर जा रहा हूँ।
इतना कहकर सुंदर शहर चला जाता है। अनुज बहुत गरीब था। वो मदनपुर गाँव में अपनी पत्नी हिमानी और इकलौते बेटे सुंदर के साथ सालों से अपने छोटे से घर में रहता आ रहा था। अनुज के पास उसी गाँव में उसके पूर्वजों का एक छोटा सा टूटा फूटा ढाबा था, जो पहले उसके दादाजी चलाते थे, फिर पिताजी और अब सुंदर के पिता अनुज उसे चलाते हैं। ये परंपरा उनके पूर्वजों से चली आ रही थी। अनुज का ढाबा छोटा होने के कारण इतना नहीं चलता था। उसके ढाबे के ठीक सामने ही एक पीयूष नाम के अमीर आदमी का ढाबा था, जो काफ़ी बड़ा भी था और आलीशान भी था। सुंदर ने पढ़ाई करके शहर की एक कंपनी में बीस हज़ार रुपए महीने से नौकरी हासिल कर ली थी। वो इस छोटे से गाँव में नहीं रहना चाहता था। अगले दिन अनुज अपने छोटे से ढाबे पर आता है और वहाँ खाना बनाने लगता है।
पीयूष के ढाबे पर कितने सारे ग्राहक आ रहे हैं और मेरे ढाबे पर एक भी ग्राहक नहीं आ रहा। अब मेरे पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि मैं अपने ढाबे का निर्माण कर सकूँ।
अनुज ढाबे पर खाना बनाने लगता है, तभी दो आदमी अनुज के ढाबे पर आकर खाना खाते हैं।
क्या यार राहुल अच्छा भला हम पीयूष काका के ढाबे पर जाकर खाना खाते थे। देख, इस टूटे ढाबे पर चारों ओर धूल ही धूल जमी है।
तरुण, मेरे पिताजी कहते थे कि अनुज काका बड़े ईमानदार हैं। इनके ढाबे पर सबसे अच्छा और हेल्दी खाना मिलता है।
ये सुनकर अनुज बहुत खुश हो जाता है। तभी दोनों खाना खाकर पैसे देकर वहाँ से चले जाते हैं। कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं। एक दिन रात में, कितना कहा मैंने सुंदर को कि यहीं रहकर कोई काम कर ले बेटा, पर उसने हमारी एक नहीं सुनी और हमें छोड़कर वो शहर चला गया।
औलाद जब बड़े हो जाते हैं ना तो वो अपने जीवन के फैसले खुद ही तय करने लग जाते हैं।
ढाबे पर कुछ कमाई हुई आज।
वही रोज के तीन से चार ग्राहक आए थे बस। सोचा था बेटा बड़ा हो चुका है तो अब मेरा सहारा बनकर ढाबे के निर्माण को आगे बढ़ाएगा, पर वो भी शहर चला गया।
ढाबे के ना चलने से अनुज काफ़ी परेशान हो चुका था। उसके ढाबे पर दिन के गिने चुने तीन से चार ग्राहक ही आते थे। एक दिन अनुज के ढाबे पर पीयूष आता है।
<laughs> क्या हाल है अनुज भाई? मक्खियाँ मार रहे हो क्या ढाबे पर? <laughs> अरे ऐसे खंडहर ढाबे पर कौन आकर खाना खाएगा? बंद कर दो इस ढाबे को और रास्ते पर चने फुटाने बेचने का काम शुरू कर दो। <laughs>
ये सुनकर अनुज उदास हो जाता है।
अनुज भाई अगर आपके पास करने को कोई दूसरा काम नहीं होगा ना तो कल से मेरे ढाबे पर आ जाना। मैं वहाँ बर्तन धोने का काम दे दूँगा आपको।
अपनी गरीबी का अपमान सुनकर अनुज की आँखों में आँसू आ जाते हैं। पीयूष हमेशा अनुज की गरीबी का मज़ाक उड़ाता था। करीब तीन महीने बाद अचानक एक दिन अनुज की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। तभी सुंदर शहर से अपने गाँव आता है। रात का समय।
सुंदर बेटा, अब अब मेरे जीने का कोई भरोसा नहीं रहा। मुझे वचन दे बेटा कि तू अपनी माँ को छोड़कर कभी नहीं जाएगा यहाँ से। और और मेरे ढाबे के कारोबार को भी तू ही संभालेगा। पिताजी, आप बीमार हैं, आप ज़्यादा बात मत कीजिए। मुझे वचन दे बेटा कि तू यहाँ रहकर मेरे ढाबे को आगे बढ़ाएगा। आ, आ, आ। मैं वचन देता हूँ पिताजी कि मैं यहाँ रहकर आपके ढाबे के कारोबार को आगे बढ़ाऊँगा।
तभी अनुज की मौत हो जाती है। ये देखकर सुंदर हिमानी खूब रोने लगते हैं। कुछ दिन बाद सवेरे।
माँ, मैं पिताजी के ढाबे पर जा रहा हूँ।
भगवान तुझे दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की दे बेटा। जा जा बेटा, अपने पिता के कारोबार को इतना ऊँचा कर दे कि तेरे पिताजी का नाम पूरी दुनिया में रोशन हो जाए। सुंदर वहाँ से अपने पिता के ढाबे पर आता है। उस टूटे ढाबे की हालत देखकर सुंदर के होश उड़ जाते हैं।
अरे, ये ढाबा तो काफ़ी टूट चुका है। इतने टूटे ढाबे पर कौन आएगा खाना खाने?
तभी सुंदर के ढाबे पर पीयूष आता है।
<laughs> सुंदर बेटा, तू क्यों इस टूटे ढाबे के चक्कर में अपना जीवन बर्बाद कर रहा है? एक काम कर, तू ना इस ढाबे को ही भेज दे।
पीयूष काका, आप अपनी राय ना अपने पास ही रखिए। चलिए जाइए यहाँ से।
ये सुनकर पीयूष वहाँ से चला जाता है।
अब मुझे इस ढाबे को तोड़कर यहाँ एक बड़ा आलिशान ढाबा बनाना होगा, ताकि मेरे भी ढाबे पर ग्राहक आने लगे।
सुंदर गाँव में आता है और वहाँ घूमने लगता है। तभी उसकी नज़र एक गरीब पति पत्नी राकेश और दामिनी पर पड़ती है, जो अपने झोपड़े के बाहर लकड़ी की टोकरियाँ बना रहे थे।
बचपन में हम इसी टोकरी के अंदर छुपते थे।
तभी सुंदर के मन में एक बात आती है।
अरे वाह! क्यों ना मैं अपना एक ढाबा ऐसी टोकरी की तरह दिखने वाला बनाऊँ? ऐसा टोकरी के अवतार का ढाबा देखकर तो मेरे ढाबे पर ग्राहकों की भीड़ लग जाएगी। हाँ, ये सही रहेगा। मैं ऐसा टोकरी का ढाबा ही बनाता हूँ।
सुंदर राकेश के पास आता है और उन्हें एक बड़ा सा टोकरी जैसा दिखने वाला ढाबा बनाने की बात कहता है।
इतना बड़ा टोकरी ढाबा।
हाँ काका, मैं ऐसे ढाबे का निर्माण करना चाहता हूँ जो दिखने में नीचे से भी टोकरी की तरह दिखे और उसकी छत भी टोकरी की तरह दिखे। क्या आप ऐसा ढाबा बना सकते हैं मेरे लिए?
बना सकते हैं, पर उसके लिए बहुत सी लकड़ियाँ और बाँस की ज़रूरत होगी। आपको जो चीज़ चाहिए आप वो ले आइए। बस जल्द से जल्द मुझे ऐसा ढाबा बनाकर दीजिए। जितना पैसा लगेगा मैं आपको दूँगा।
उसके बाद राकेश दामिनी जंगल में जाते हैं और वहाँ से हर रोज काफ़ी सारी लकड़ियाँ तोड़कर लाते हैं और सुंदर के उस ढाबे को तोड़कर वहाँ लकड़ी का टोकरी जैसा दिखने वाला एक खूबसूरत सा ढाबा बना देते हैं। उस ढाबे की छत भी लकड़ी की टोकरी जैसी थी और उसके नीचे का हिस्सा भी लकड़ी का बना टोकरी जैसा था। वो ढाबा काफ़ी बड़ा और आलीशान भी था। उसमें सुंदर ने काफ़ी आलीशान चीज़ें भी रखी थी। ऐसा आलीशान टोकरी ढाबा देखकर हर कोई हक्का बक्का रह जाता है। एक दिन सवेरे सुंदर अपने टोकरी ढाबे पर बैठा खाना बना रहा था। तभी कई सारे लोग उस ढाबे पर आते हैं।
वाह, कितना खूबसूरत टोकरी ढाबा है यार ये। ऐसा ढाबा तो मैंने आज तक नहीं देखा। इस ढाबे पर तो खाना खाने का मज़ा ही कुछ और आएगा।
अब तो मैं रोज इसी आलीशान ढाबे पर आकर खाना खाऊँगा।
वाह, कितना ब्यूटीफुल ढाबा है। सारे लोग सुंदर के उस टोकरी ढाबे की बड़ी तारीफ़ करते हैं और सब उसी टोकरी ढाबे में आकर खाना खाते हैं। ये ढाबा तो बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह लग रहा है।
आप सभी का स्वागत है। बताइए, मैं आप सबकी क्या सेवा कर सकता हूँ?
तभी सब फटाफट सुंदर को खाने के ऑर्डर देते हैं और सुंदर सबको खाना देते जाता है। पहले ही दिन शाम तक सुंदर की सात हज़ार रुपए की कमाई हो जाती है। रात का समय।
देखिए माँ, एक ही दिन में मेरी कमाई सात हज़ार रुपए की हो गई।
इसी तरह अपने जीवन में कामयाबी हासिल करता जा बेटा और अपने माता पिता का नाम ऊँचा करते जा। उसके बाद सुंदर अपने टोकरी ढाबे पर रोज की हज़ारों की कमाई करने लगा। उसके ढाबे पर दिन प्रतिदिन ग्राहकों की बढ़ोतरी होने लगी। लोगों को भी उस टोकरी ढाबे पर आकर खाना खाने में बड़ा मज़ा आ रहा था। तभी सुंदर अपने ढाबे पर चार नौकर रख लेता है और इधर पीयूष के ढाबे पर एक भी ग्राहक नज़र नहीं आ रहा था। उसका ढाबा पूरी तरह से बर्बाद हो चुका था। एक दिन सवेरे पीयूष सुंदर के ढाबे पर आता है।
सुंदर बेटा, क्या मुझे तेरे ढाबे पर कोई काम मिल सकता है? मुझे काम की बहुत ज़रूरत है बेटा, मैं पूरा बर्बाद हो चुका हूँ। हाँ काका, ज़रूर मिल सकता है आपको काम। आप बस मेरे ढाबे के बाहर खड़े रहकर ढाबे पर आए ग्राहकों का स्वागत कीजिए।
तो देखा दोस्तों आपने, एक समय में जो आदमी सुंदर के पिता को अपने ढाबे पर काम देने की बात कर रहा था, आज वो आदमी खुद सुंदर के ढाबे पर चपरासी का काम करने लगा। उसके बाद सुंदर अपने टोकरी ढाबे पर महीने के लाखों रुपए कमाने लगा और वो कुछ ही सालों में अपनी कमाई से गाँव में एक बड़ा सा घर भी खरीद लेता है और अपनी माँ के साथ एक हंसता खेलता जीवन बिताने लगता है। आज सही मायनों में सुंदर ने अपने पूर्वजों की परंपरा का पालन कर दिया।